इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to our channel. अभी पौने छः बजे का वक्त है और आज यहाँ पे हुई है झमाझम बारिश। पता नहीं कैसे बारिश हुई है।
बहुत बारिश हुई।
और आज किचन में बन रहा है कुछ खास। क्या बन रहा है?
क्या बन रहा है?
क्या बन रहा है? क्या बन रहा है तुम बताओ।
मुझे नहीं पता।
तुम्हें नहीं पता, तुमने तो घिस के दिए मुझे।
ओ gajar ka halwa!
गाजर का हलवा बन रहा है। इसने गाजर घिस के रखी हुई है कल से, फ्रिज में डाल दी थी इसने और मैं बस अभी बनाने के लिए जा रही हूँ।
ओ ये।
मैंने कहा चलो अभी शुरू करते हैं। तो आज पतिदेव जो है जल्दी आने वाले हैं, नहीं तो आजकल तो जल्दी दिखाई नहीं देते घर पे, पर आज थोड़ा सा जल्दी आ रहे हैं। तो मैंने कहा चलो आ जाएंगे तो अपना हलवा भी तब तक बन जाएगा, फिर कहीं बाहर निकलेंगे हम लोग।
हाँ।
आज गाड़ी में सोचे नई वाली कार निकाले आज, क्योंकि ना बहुत दिनों से वो निकाली नहीं है और गाड़ी को ज़्यादा दिन ना निकालो तो फिर भी प्रॉब्लम हो जाती है ना, तो बार बार निकालना पड़ता है। और आज यहाँ पे चूंकि बारिश हुई है, मुझे तो नहीं लग रही है पर इसको ठंड लग रही है। सुबह से बंदी ने स्वेटर पहना हुआ है आज।
मुझे ठंड लग रही है बहुत ठंड है और आज तो सन को भी मतलब देखा ही नहीं है आज पूरे दिन सन देखा ही नहीं है।
हाँ बाहर काफ़ी बादल है, मैं आपको दिखाती हूँ।
बहुत बादल है।
वेदर बहुत अच्छा हो रहा है, मतलब हम लोग तरस रहे थे ऐसी ठंडक के लिए, तो आज थोड़ा ठंडा है पर मुझे इतना कुछ खास नहीं लग रहा, बट हाँ चेंजेस तो हैं। बैक कैमरा से दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना प्यारा सा वेदर है। मन कर रहा है ना आपका भी मेरी बालकनी में आने का? किस किस का कर रहा है मुझे बताना <laughs> है ना। और ये रही यहाँ पे प्रिशा, जिन्होंने गाजर घिसी है बहुत सारी आज।
प्रिशा।
अब ये खाएंगी बहुत टेस्टी वाला हलवा।
हाँ।
और वैसे लास्ट ईयर मैंने शेयर किया था, फिर भूल जाते हैं ना कुछ लोग,
लेकिन वो लास्ट ईयर के बाद बहुत सारे लोग आ गए। लास्ट ईयर तो आपके हाँ आपके लास्ट ईयर के थे सर्दियों में सेवेंटी थाउज़ेंड थे।
बहुत सारे लोग कनेक्ट हुए चैनल से।
उसके बाद आपके अभी है one lakh twenty five thousand subscribers. तो जितने भी नए आए हैं उनके लिए भी है recipe ये। <laughs> और जो लोग भूल गए recipe को उनके लिए भी।
ये शाम की चाय हो चुकी है। अब पहले हम लोग नीचे जाएंगे बिकॉज अ, अभी नीचे खेल रहा है, लगभग आधे घंटे का गया हुआ है। तो मैंने कहा चलो एक बार उसको देखना है, छोटा है ना इसलिए बार बार उसको देखना पड़ता है। और इसके बाद फिर मैं हलवा बनाना शुरू करती हूँ। पहले विवेक को फ़ोन करती हूँ, पूछती हूँ कितने बजे तक आ जाएंगे। वो आ जाए अगर जल्दी तो फिर अब बाद में आके हलवा बनाऊंगी, और अगर वो अभी आ गए मतलब लेट आने वाले होंगे तो अभी बनाऊंगी। तो आज आपके साथ शेयर करूंगी मेरे गाजर के हलवे की recipe. और मेरे यहाँ सर्दियों में गाजर का हलवा कम से कम भी नहीं तो दस से बारह बार तो बनता है ये सीजन।
हाँ।
लास्ट ईयर नहीं बना था इतना, लेकिन बाकी तो मैं बनाती हूँ।
और हाँ मैंने एक आपके ना कोई एक पता नहीं कौन से वीडियो पे बहुत पहले एक कमेंट देखा था। उसमें पूछा था कि Prisha are you BTS army sorry I am not BTS army लेकिन मुझे ब्लैक पिंक बहुत पसंद है। और uh, मुझे हैरी पॉटर भी बहुत पसंद है। पूरी सीरीज़ हैरी पॉटर की बहुत पसंद है और ब्लैक पिंक पसंद है। मुझे बीटीएस इतना नहीं पसंद।
ये क्या होता है?
बीटीएस BT BTS is a group of boys like seven to eight boys जो सिंगर्स हैं और वो मतलब एक सॉन्ग में सारे गाते हैं अलग अलग टाइम पे।
O. बताओ बच्चों को सब पता होता है हमें कुछ नहीं पता होता यार।
और वैसे ही ब्लैक पिंक ब्लैक पिंक भी एक ग्रुप ऑफ़ गर्ल्स है। वो ग्रुप ऑफ़ गर्ल्स है और बीटीएस ग्रुप ऑफ़ बॉयज़ है।
क्या बात है आज तुम्हारे टॉप में ब्लैक डॉट्स हैं और मेरे ब्लैक में वाइट डॉट्स हैं। और आज ना मैंने इसका वैसे वाइट कलर का शरारा है पर आज में मैंने इसको इसके साथ वेयर कर लिया क्योंकि मुझे वो शरारा मिल नहीं रहा था।
नीचे का पैटर्न वो हो रहा है देखो।
हाँ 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 या इट्स लुकिंग नाइस तो चलो पहले मैं और प्रिशा जाते हैं नीचे अभी को दिखाते हैं फिर या तो आपको डायरेक्ट विवेक से मिलवाऊँगी अगर वो जल्दी आ गए पहले घूमने जाएँगे या फिर अभी हलवा दिखाऊँगी आपको बनाते हुए recipe तो ये है बिल्कुल सर्दियाँ special recipe winter special recipe होती है क्योंकि गाजर का हलवा एक ऐसी चीज़ है कि जो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि सर्दियों में किसी के यहाँ ना बनता हो।
मैच हो रहा है। अभी को बुला के लाते हैं। गाजर का हलवा पालक मेथी सब कुछ।
और सरसों का साग मक्के की रोटी का तो बात ही अलग है।
हमारे यहाँ साग नहीं मिलता। हमें अगर लेना भी होना तो सब्ज़ी मार्केट सुबह उठ के जाना पड़ेगा।
मैं विवेक को बोली हूँ कि आप मुझे कैसे भी करके साग ला के दो तो कह रहे हैं अब मैं फ्री हो जाऊँगा एक दो दिन में फिर तुम्हें ला के दूँगा। तो अभी तो वो बिज़ी हैं और एक दो दिन फिर उसके बाद वो सुबह सुबह वहाँ जाएँगे बड़े मार्केट।
हाँ।
यहाँ पे ना एक बड़ा मार्केट है सब्ज़ी का शायद वहाँ पे मिल जाए। तो चलो ब्लॉग तो शुरू कर देते हैं और फिर बनाएँगे गाजर का हलवा। पूरा दिन आपसे बात नहीं कर पाई मैं वैसे बात करने वाली थी लेकिन पूरा दिन हो गया किसी न किसी काम में ये वो तो यहाँ पे भी थोड़ा देखिए थोड़ा ये कारपेट हटा दिया है मैडम जी ने हमारी थोड़ा सा वर्कआउट कर रही थी तो शाम के टाइम वर्कआउट करती है ये।
हाँ अभी वापस से लगा दूँगी मैं। हाँ।
और आजकल मॉस्किटोज़ भी हैं इसलिए पर्दा खोलने में डर लगता है लेकिन शाम के टाइम तो अच्छा लगता है। आज यहाँ वेदर बहुत सारा ठंडा ठंडा हो रहा है काफ़ी ठंडा वेदर है। बिछा दिया बाबू?
मैं अभी अच्छे से बिछाऊँगी।
ये बहुत अच्छे से कम्प्लीमेंट करता है सोफे को ना बिकॉज़ इसमें ऑफ़ वाइट कलर है हमारे कुशन्स हैं और ब्राउन कलर सेम सोफे का है।
हाँ एकदम अच्छे से।
है ना गाइस अच्छा लगता है ना?
हाँ ब्राउन एंड क्रीम
हाँ थोड़े लाइट्स भी ऑन कर देती हूँ। शाम के टाइम सब ऑन अच्छा लगता है ना।
मेरे ना सॉक्स और जैकेट मैच हो रही है।
दिखाओ।
<laughs> मेरे सॉक्स और जैकेट सॉक्स में भी रेड एंड ग्रीन पट्टी है और इसमें रेड पट्टी है।
ओ या। तो जाने वाले तो हम नीचे थे, लेकिन हम आगे थे टेरेस पे, क्योंकि बादल बड़े अच्छे लग रहे थे आज आसमान में। मॉनसून के बाद मैंने अब देखे बादल और बड़ा ही सुंदर सा नज़ारा लग रहा था तो मैंने कहा चलो आपके लिए कैप्चर कर लिया जाए। और बारिश तो काफ़ी हुई है यहाँ पे मतलब रात को ज़्यादा हुई है, अभी दिन भर तो छुटपुट छुटपुट सी थी तो अच्छा लग रहा था टेरेस पे। मैं कहा चल थोड़ी देर टेरेस पे जाके आते हैं, फिर प्रिशावी को ले आएगी नीचे जाके। और मैं क्या करूँगी, अब मैं बनाऊँगी हलवा, क्योंकि गाजर घिसी हुई रखी है है ना? तो मैं कैसे बनाती हूँ, मैं दो तरह से बनाती हूँ। एक तरह से आज बताऊँगी आपको, नेक्स्ट टाइम दूसरी तरह से बताऊँगी। तो सबसे पहले मैंने एक चम्मच के करीब घी डाल दिया है, ठीक है? और इसके बाद जो कसी हुई गाजरें हैं ना, ग्रेट की हुई, ये डाल दी हैं। ये डेढ़ किलो के तकरीबन गाजर हैं और इनको कस के प्रिशा ने रखा था, तो बस इसको डायरेक्टली डाल दिया। अब इसको मैं क्या करती हूँ पता है, पाँच से दस मिनट तक ऐसे ही मैं भूनती हूँ घी के साथ।
मीडियम गैस पे, जिससे कि जो गाजरें हैं ना वो थोड़ी बहुत गल जाएँ यहाँ पे। वैसे चाहें तो आप दूध को स्किप कर सकते हैं। मैं मावे वाला हलवा बनाती हूँ या कभी कभी बर्फ़ी वाला हलवा बनाती हूँ। नेक्स्ट टाइम जो बनाऊँगी ना, वो मेरा बेस्ट वाला हलवा होता है जो नेक्स्ट मैं बनाने वाली हूँ इससे। लेकिन ये मैं बना रही हूँ हल्का फुल्का सा दूध डाल के। तो बस इसको चलाते रहेंगे। जब पाँच सात मिनट हो जाएँगे ना चलाते हुए तो देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी हो जाएगी, थोड़ा ऑरेंज पड़ने लगेगा, गलने लगेगा गाजर। तब यहाँ पे मैंने सिर्फ डेढ़ कप दूध डाला है। अच्छा, दूध आप चाहें तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं अगर आप मावे वाला बना रहे हैं, पर यहाँ पे मैं मतलब मैं डालती हूँ थोड़ा सा ना, थोड़ा सा दूध तो मैं नाम के लिए डालती ही हूँ। तो ये डेढ़ कप के जैसा है, डेढ़ किलो में डेढ़ कप जैसा दूध डाला है, जिससे कि दूध के साथ हमारी गाजरें जो हैं वो बहुत अच्छे से पक जाएँ। कुकर में चलाने में प्रॉब्लम हो रहा था तो मैंने कढ़ाई में निकाल लिया है और आप देख सकते हो कि दूध अब थोड़ा थोड़ा सूखने लगा है। सूखने क्या लगा है, सूख ही गया है पूरा। तो बस इसको थोड़ा बहुत भून लूँगी मैं। गाजर के हलवे में आपको बस यही ध्यान रखना है कि हर एक हर एक स्टेप को ना बहुत ही प्रॉपर कंप्लीट करना है। जैसे कि आपका पहला स्टेप था, आपने गाजरों को भूना पाँच सात मिनट के लिए, इसके बाद आपने दूध डाल के इसको भूना। तो जब दूध डाल के भूनते हैं ना तो वो दूध पूरा सूख जाना चाहिए। जब सूख जाए ना उसके बाद इसमें आप शुगर ऐड कीजिए। अच्छा, शुगर का कोई मैं इसमें हिसाब नहीं रखती हूँ, मैं मेरे अंदाजे से डालती हूँ। तो आपको भी अगर मेरे हिसाब से बनाना है तो अंदाज़ा ही यूज़ करना पड़ेगा। तो मेरा जो मावा है ना, जो प्रिशा ने मुझे ला के दिया, वो थोड़ा सा सा मीठा है, इसलिए मैं शुगर यहाँ पे थोड़ी कम डाल रही हूँ। तो ये रहा मेरा मावा, डेढ़ किलो में लगभग ये कितना है आप भी अनुमान लग, लगा लीजिए, मैं भूल चुकी हूँ मैंने कितना डाला है। तो आपने देखा शुगर डालने के बाद थोड़ा सा पानी छूट गया है, क्योंकि शुगर का पानी छूट जाता है ना। तो अब फिर से हमको इसे तब तक पकाना है जब तक पूरी तरह से पानी ना सूख जाए, और उसके बाद हम मावा ऐड करेंगे। तो मैं दो तरह से गाजर का हलवा बनाती हूँ, ये आज एक तरह से बना रही हूँ, नेक्स्ट टाइम दूसरी तरह से बना के दिखाऊंगी आपको, वो भी बहुत टेस्टी बनता है, ठीक है ना। तो बस अब इसको चलाते रहेंगे जब तक कि हमारा पूरी तरह से शुगर का जो पानी निकल आया है वो ख़त्म ना हो जाए, जल ना जाए। तो आप देख रहे हो बिल्कुल सूखा सूखा सा हो चुका है अब। अब मैं कह सकती हूँ कि पूरी तरह से शुगर का पानी इसमें से ख़त्म हो चुका है। अब क्या करना है, मावे को मैंने फोड़ के रखा हुआ है। अच्छा, एक ना गड़बड़ हो गई थी हलवा बनाते हुए। ये जो मावा है ना, ये मुझे थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा भूनना चाहिए था मुझे। ये मुझे लगता है बहुत ही कच्चा सा मावा था, मुझे ऐसा लगा, क्योंकि जब भी मैं हर बार मावे का हलवा बनाती हूँ ना तो बहुत ही ज़्यादा, मैं बोलूँ तो बहुत ही बढ़िया बनता है। और ये पता नहीं क्यों थोड़ा चिप चिप हो गया था मावा गलने के बाद, मुझे भी पता नहीं चला ऐसा क्यों हुआ। आई थिंक मावा थोड़ा ज़्यादा कच्चा सा था, इसको भूनने की ज़रूरत थी। वैसे कभी भी मैं गाजर के हलवे में भूनती नहीं हूँ मावा पहले, लेकिन आज मुझे ऐसा लगा। लेकिन कोई बात नहीं, बना बहुत टेस्टी था, जैसा भी था बना बहुत ज़बरदस्त था। तो आज आप ये वाला देख लो, फिर कभी जब दूसरा बनाऊंगी तब वो भी दिखा दूंगी। तो यहाँ पे मैंने मावा डाल दिया और खूब चला लिया। इसको मैंने पकाया कम से कम भी नहीं तो पाँच से सात मिनट मीडियम से थोड़ी तेज़ गैस पे पकाया। और इसके बाद बस ऊपर से मैंने इसमें एक चम्मच घी डाला है। तो एक चम्मच घी मैंने कब डाला था, जब गाजरें भूननी स्टार्ट की थी, और एक चम्मच मैंने कब डाला है, जब मेरा हलवा बिल्कुल बनके तैयार होने वाला है। तो बहुत ही कम घी के साथ मैंने बनाया है। और बस इसके अंदर अब मैं डाल दूँगी इलायची, जो कि मैंने कूटी है खूब अच्छे से, प्रिशा ने कूट के दी है एक्चुअली। और फिर से चलाएंगे इसको, तब तक चलाएंगे जब तक घी ना छोड़ने लग जाए, कढ़ाई ना छोड़ दे।
तो यहाँ हलवा मेरा कढ़ाई छोड़ने लगा है, ठीक है ना। वैसे मेरा हलवा बिल्कुल नॉन स्टिकी बनता है, आज ये थोड़ा सा स्टिकी लग रहा है मुझे। मैं पूरी तरह से सेटिस्फाइड नहीं हूँ, मैं बिल्कुल एडमिट कर रही हूँ ये चीज़, लेकिन फिर भी अच्छा बना था। तो यहाँ मेरा हलवा हो गया तैयार, बिल्कुल गर्मा गर्म। इस पर बादाम मैंने डाल दिए कट करके। सबसे पहले लगाएंगे गणपति बप्पा को भोग, क्योंकि उनके भोग के बिना तो हमारे घर में कोई मीठी चीज़ नहीं खाता है। तो पहले उनको खिलाऊंगी क्योंकि ये सीज़न का पहला हलवा है। तो बस आप लोग भी ट्राई कर लीजिएगा इस तरह से, अच्छा बना था, टेस्टी बना था, आपको भी मज़ा आएगा। तो यहाँ हम निकल पड़े बाहर, जो कि मैं आपको बोल रही थी, और आप बारिश की बूंदें कार के कांच पे देख सकते होंगे, बारिश हुई थी। अब ये है मॉर्निंग का वक्त, तो आप सोचेंगे दीदी ने ना गुड नाइट किया ना गुड मॉर्निंग किया। तो हाँ बिल्कुल, घूम के आने के बाद कभी-कभी होता है कैमरा ऑन करने का मन नहीं करता, तो मेरा भी मन नहीं किया था। तो कभी-कभी अपने मन की सुन भी लेनी चाहिए यार। तो बस मैंने कैमरा ऑन नहीं किया और मैं सो गई थी family के साथ टाइम स्पेंड करके। मॉर्निंग का टाइम है, बारिश हो रही है, सारी रात बारिश हुई है, तो ठंडक बहुत ज़्यादा हो गई है। तो चलो फिर चलते हैं आगे, रूम में लाइट वाइट ऑन करते हैं। मंदिर की लाइट आप ऑन देख रहे हो, सारी रात हम लोग ऑन छोड़ देते हैं, वो हम कभी बंद ही नहीं करते, हमारे मंदिर की लाइट चालू ही रहती है। तो ये बस लैंप वगैरह ऑन करूँगी। घर की हालत एकदम अस्त व्यस्त है जैसे कि सुबह में होती है, क्योंकि हम कल रात को यहाँ पे मूवी वॉच कर रहे थे, पूरी family ने बैठ के मूवी वॉच की थी। तो यहाँ पे आप देख लीजिए खूब ठंडी ठंडी हवा चल रही है क्योंकि रात भर बारिश हुई है। आपके यहाँ मौसम कैसा है मुझे बताइएगा। और बारिश होने की वजह से काफ़ी काफ़ी ठंडा मौसम हो गया है यहाँ पे, खूब ठंडक हो गई है, मतलब अब यहाँ पे ठंड पड़नी शुरू होगी साउथ गुजरात में। अच्छा, दूध भी पड़ा रहता है मेरा घर के बाहर, मतलब तो वो भी मैं ले लेती हूँ। हम लोग एक बैग रख देते हैं या फिर वो एक पॉलीथीन बैग में लटका के चले जाते हैं। तो दूध भी मैंने ले लिया अंदर, अब इसको मैं गर्म कर लूँगी और इसके बाद करेंगे बाकी के काम, सुबह के काम, यानी कि घर की डस्टिंग, वॉशिंग मशीन में कपड़े डालना, बहुत सारे काम हो जाते हैं। यहाँ प्रिशा उठ चुकी है और ब्रश करने लगी है, और जब मैं शूट कर रही थी तो मुझे डांट रही थी, भाग रही थी, मम्मी मुझे ब्रश करते हुए शूट मत करो ना। मैंने कहा अरे इसमें क्या हुआ। यहाँ अभी ने लगाए सॉन्ग्स, क्योंकि विवेक तो घर पे है नहीं आज भी, आज भी गए हुए हैं वो, सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग उठ के चले गए थे। वो गए थे लगभग छः साढ़े छः के करीब, ऐसे ही कुछ गए थे। अभी काम चल रहा है ना, एक दो दिन बाद फिनिश हो जाएगा उनका काम। तो प्रिशा आ गई यहाँ पे रूम साफ़ करने के लिए। ये आजकल काफ़ी हेल्प करती है। आजकल क्या आप तो हमेशा से मेरे vlog में देख रहे होंगे, घर में बेटियाँ होती हैं ना तो माँ को बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाती है। और ऐसा नहीं होता गाइस कि मैं इससे ज़बरदस्ती करवाती हूँ या ये ज़बरदस्ती करती है, ऐसा कुछ नहीं है। ये these are feelings, मतलब होता है कि भाई मम्मी पूरा दिन इतना बिजी रहती है, तो अगर मैं थोड़ी सी फ्री हूँ तो एटलीस्ट मम्मी को थोड़ी हेल्प कर दूँ, इन that sense. तो यहाँ पे मैं बस सॉन्ग चेंज कर करके लगा रही थी, मुझे मज़ा आ रहा था सुबह सुबह सॉन्ग सुनने में। आज के vlog में मैंने आपके साथ बहुत कम कैमरा के सामने बात की है, कैमरा के सामने तो आपसे ज़्यादा बात ही नहीं हुई है, बस वॉइस ओवर में बात हो रही है। तो कोई बात नहीं यार, बात तो हो रही है ना, मैं आपसे बातें तो कर रही हूँ कॉन्स्टेंट। तो प्रिशा यहाँ पे आ गई थी चाय बनाने के लिए, मसाले वाली अदरक वाली सुबह के टाइम की चाय है ये हमारी, जो कि मैं, प्रिशा और रवि हम तीनों बैठ के इंजॉय करने वाले हैं।
और इसके बाद आपको मैं बनाना सिखाने वाली हूँ मटर के पराठे। वैसे तो आलू मटर के पराठे तो सभी ने खाए होंगे, लेकिन मटर के पराठे बहुत कम लोगों ने शायद बनाए होंगे। वैसे कुछ लोग खाते भी होंगे, पर मैं मेरी recipe से बनाने वाली हूँ आज। तो इस vlog में हो गई हैं दो recipes, गाजर का हलवा और मटर के पराठे। तो चलो चाय पी लूँ, फिर शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ मटर के पराठे के लिए, आज lunch में बन रहे हैं मटर के पराठे, विवेक नहीं है ना। तो सबसे पहले मैंने पैन चढ़ाया और थोड़े से मटर हैं बचे हुए जो कि आजकल मेरे घर में दबा दब यूज़ हो रहे हैं। उस दिन सैंडविचेस के लिए यूज़ किए थे ना, तो वो बचे हुए थे। तो थोड़ा सा तेल डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे, थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे और ज़ीरे को होने देंगे क्रैकल। वैसे मटर के पराठे और भी तरीके से बनते होंगे, लेकिन मुझे तो इसी तरीके से आते हैं। वैसे मुझे जितना आलू का पसंद है उतना मटर का नहीं पसंद, लेकिन हाँ ये भी टेस्टी बनता है। एक चेंज के लिए आप कभी बना सकते हैं, है ना। बहुत सारे लोगों को काफ़ी पसंद होता है। तो इसको ना यहाँ पे मैं हींग और ज़ीरा डाल के ना थोड़ी देर के लिए इसको फ्राई करूँगी। मटर को स्टर करते रहूँगी और फ्राई करते रहूँगी। तो थोड़ा बहुत फ्राई करना है क्योंकि इसके बाद हमें इसको पीसना है, तो इसीलिए इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ी देर ढक दूँगी क्योंकि हमें इसको 50 से 70% तक कुक करना है अंदर ही, क्योंकि हमें इसको बाद में पीसना है, ग्राइंड ग्राइंड करना है। प्रिशा को बोला बेटा मुझे प्याज कट करके दे दो, तो हमारा जो चॉपर है ना मैनुअल वाला, इसमें कट करके दे रही है। तो आपको आज की दोनों recipe कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना, गाजर के हलवे की भी और ये वाली भी, ठीक है ना। और आगे मैं जिस तरह से गाजर का हलवा बनाऊंगी वो भी ज़रूर शेयर करूंगी, वो भी आप ज़रूर ट्राई करना, है ना। नई नई चीज़ें ज़िंदगी में ट्राई करनी चाहिए। तो थोड़ी देर के लिए मैंने ढक दिया था, फिर इसको मैंने ढक्कन को हटाया, देखा तो ये फिफ्टी सेवेंटी परसेंट कुक हो गया। इसमें हल्दी डाला, लाल मिर्ची पाउडर डाला, इसके बाद थोड़ा सा सा बहुत थोड़ा सा सा धनिया पाउडर और रेड चिली फ्लेक्स, वो तो डलेंगी डलेंगी, बहुत अच्छी लगती हैं पराठे में पड़ी हुई। और इसके अलावा इसमें थोड़ा सा नमक स्वादानुसार, तो इसमें चूँकि सिर्फ मटर है आलू नहीं है तो नमक थोड़ा ध्यान से डालिएगा, है ना। वैसे अभी इसमें कच्ची प्याज वगैरह भी जाने वाली है तो एडजस्ट हो जाएगा नमक अगर थोड़ा ज़्यादा भी हो गया। और अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला, इन दोनों में से एक चीज़ ज़रूर डालिएगा तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अमचूर पाउडर डाल रही हूँ, आप चाहो तो चाट मसाला डाल लो। और ये सिर्फ इसलिए होता है कि जिससे हल्का सा खटास जैसा आ जाए, चाट जैसा फ्लेवर लगे, दैट्स वाई. भरे हुए पराठों में बहुत अच्छी लगती है हल्की सी खटास, इसीलिए मैं आलू के पराठे में भी डालती हूँ और मैंने सैंडविच की स्टफिंग में भी डाला था, राइट। तो इसको ठंडा होने के लिए मैंने एक थाली में कर दिया है और इसके बाद में मैं इसको पीसूँगी, ठीक है। तब तक मैं आटा लगा लेती हूँ जब तक ये ठंडा होता है। तो आटे के लिए कैसे करना है, नमक डालती हूँ मैं, थोड़ा सा ऑयल डालती हूँ, आप चाहें तो थोड़ी सी अजवाइन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ। तो बस थोड़ा सा, बहुत ही थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं डाला है, और नमक डाला है, दैट्स इट. अब इसको मैं अच्छा सा आटा लगा लूँगी, थोड़ा सा कड़क लगाना है, बहुत ज़्यादा ढीला रोटी जैसा नहीं लगाना है, क्योंकि स्टफ़ पराठों में ज़रा कड़क आटा हो तो पराठे कड़क बनते हैं, करारे बनते हैं। अब ये ठंडा हो गया है, चलो इसको भी पीस लेते हैं। एक चमची की मदद से सारा जो मैंने किया है ना मसाले के साथ, उसको मैं इसमें डाल दूंगी। और मिर्ची वगैरह सब कुछ थोड़ा तेज़ ही रखिएगा, चाहिए चाहिए ना तो इसमें थोड़ा सा आप ग्रीन चिली ऐड कर सकते हो, पर मैंने लाल मिर्ची काफ़ी डाली हुई है इसलिए मैं ऐड नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ मैंने पेस्ट बना लिया, अब इसको मैं निकाल लूँगी एक बर्तन के अंदर। और इसके बाद में और क्या क्या चीज़ें ऐड करनी है वो मैं आपको बताती हूँ। प्याज कटवाई थी मैंने प्रिशा से, आपने देखा होगा।
तो आज तो बस मज़ा ही आ जाने वाला है, क्योंकि गाजर का हलवा भी बचा हुआ रखा है तो मटर के पराठे बटर के साथ, चाय के साथ और साथों साथ लास्ट में गाजर का हलवा, बस मज़ा ही आ गया। आज तो आ जाइए, आपको भी खिला दूँ मटर के पराठे। तो ये देखिए मेरी स्टफिंग तैयार हो गई, बस अब इसके अंदर हरा धनिया और डाल दूँगी, कटे हुए प्याज डाल दिए। ये जो कच्ची प्याज होती है ना, इसका फ्लेवर किसी भी पराठे में ऊपर से बहुत बढ़िया आता है, आप कभी ट्राई करके देखना, ठीक है। अब इस सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे सो that जब हम भरें तो प्रॉपर लगे हमारा मसाला। और चूँकि प्याज हमने एक्स्ट्रा ऐड किए हैं तो थोड़ा सा नमक मैं ऐड करी हूँ, मुझे कम लग रहा था, और थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स, मुझे मिर्ची भी कम लग रही है। तो बस हमारी स्टफिंग बिल्कुल तैयार हो जाएगी। अब ये रेड चिली फ्लेक्स के साथ फिनिश होता है हमारा मटर के पराठे का स्टफ़। इसमें अगर आप एक एडिशनल फ्लेवर चाहते हैं तो थोड़ा सा पनीर घिस के डाल सकते हैं ग्रेट करके, या फिर आप थोड़ी सी चीज़ भी डाल सकते हैं, तो बच्चों को एक अलग सा फ्लेवर आ जाएगा। ट्राई ज़रूर करना, बट मेरे घर में ना फ़िलहाल पनीर है और ना ही चीज़ है। अगर आपके घर में है तो ज़रूर से डालिएगा और ऊपर से हल्का सा बटर लगा के बच्चों को दीजिएगा। तो बस इस तरह से गोल बेल लेंगे, इसको मैं ट्रायंगल नहीं बनाऊंगी, इसको मैं गोल ही बनाऊंगी। तो इस तरह से थोड़ा सा बेल लेंगे और इसके ऊपर से थोड़ी सी स्टफिंग, जैसे भी आप, मतलब ये ज़्यादा नहीं भरा जाएगा, थोड़ा कम ही भरा जाएगा वैसे तो, लेकिन मैंने काफ़ी भर दिया देखिए, क्योंकि बेलने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। बहुत हल्के हाथों से इस पराठे को बेलना होगा क्योंकि ये फट बहुत जल्दी जाएगा, मटर का पराठा बहुत धीरे से बेलना होता है। तो यहाँ देखिए मैंने एक गोल सा पेड़ा तैयार कर लिया। अब इसको पहले मैं हाथ से एडजस्ट करूँगी जिससे कि थोड़ा ये फैल जाए, नहीं तो एकदम से फटने का डर रहता है। और बस धीरे धीरे हाथ से, हल्के हाथ से थोड़ा थोड़ा आटा लगाते हुए इसको हम अच्छा सा गोल एक पराठा बेल लेंगे। इसके बाद आप इसे देसी घी में सेको, बटर में सेको, वो टोटली आपकी विश पे डिपेंड करता है। पर एक नई वेरिएशन है, अच्छा लगता है क्योंकि रोज़ ही खाना है खाना, और आजकल तो मटर का मौसम है ना, तो मज़ा आता है ऐसी चीज़ें खाने में। तो यहाँ मैंने देसी घी इस्तेमाल किया है इसको सेकने के लिए। बस इसको हम थोड़ा सा अभी चूँकि तवा मेरा गर्म हो गया तेज़, तो मैंने गैस को मीडियम फ्लेम कर दिया है, नहीं तो फिर एकदम जल जाएगा और मुझे चाहिए करारा कड़क पराठा बच्चों के लिए। तो इसको मैं अच्छी तरह से दबा दबा के दबा दबा के सेक लूँगी। कभी गैस को तेज़ करूँगी, कभी कम करूँगी। हाँ, देसी घी इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि बहुत ही बढ़िया वाला फ्लेवर आएगा। और जब इसको ऐसे पराठे को थोड़ा सा सा बटर डाल के अचार, दही या चाय के साथ खाओ ना, तो बड़ा ही मज़ा आता है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना। आज के दिन आपकी रुचि दीदी ने बहुत कम बात की कैमरा के सामने, क्योंकि फिर कुछ लोग ये कहते हैं ना कि आप तो बहुत बातें करते हो, तो इसीलिए वॉइस ओवर में बातें की हैं। पर I hope ये एफर्ट आपको पसंद आए हो, क्योंकि इस vlog को बनाने में काफ़ी एफर्ट लगा है। दो दो recipe मैंने ऐड कर दी हैं आपके लिए। तो देखिए कितना कड़क कड़क सा करारा सा पराठा तैयार हुआ है, अच्छा सा लग रहा है ना देख के, और एकदम ग्रीन ग्रीन। तो आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ी सी पालक की पत्तियां काट के ऐड कर दें, थोड़ी सी चीज़ ऐड कर दें या पनीर ऐड कर दें, बहुत मज़ा आएगा। नेक्स्ट टाइम कुछ ऐसा शेयर करूँगी आपके साथ जब स्टफ़ पराठा बनाऊँगी। तो पहला डिश तो मैंने दे दिया बच्चों को, अब मैं बस बच्चों को गरम गरम खिला दूँ, इसके बाद मैं अपने लिए भी बना लूँगी और लास्ट में खुद बैठ के खाऊँगी। बच्चे बोल भी रहे हैं कि मम्मी साथ में खा लो, मैंने कहा नहीं, पहले आप लोग खाओ गरम गरम, क्योंकि स्टफ़ पराठे अगर रख रख दो ना पाँच मिनट भी तो सॉफ्ट पड़ने लग जाते हैं। तो मैं बच्चों को खिलाना चाहती हूँ एकदम करारा करारा गरम गरम पराठा। बस इसीलिए मैंने कहा आप लोग पहले खा लो, अच्छे से इंजॉय कर लो, उसके बाद में मैं खाऊंगी। हाँ, एक रिक्वेस्ट आई हुई है, किसी ने लिखा है दीदी गोभी के पराठे और शलगम या क्या बोला है उसके पराठे शेयर करो। तो शलगम के पराठे तो मैं नहीं बनाती, हाँ गोभी के पराठे मैं बनाती हूँ, कैबेज के भी बनाती हूँ, लहसुन के भी बनाती हूँ, तो वो सब मैं आपके साथ धीरे धीरे अब शेयर करूँगी, है ना। तो ये वाली recipe आप ज़रूर ट्राई करना और गाजर का हलवा भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसे बना था, ठीक है। तो I hope ये vlog आपको पसंद आया है और अगर पसंद आया है तो बिना लाइक किए मत जाना, आपकी एक लाइक मेरे लिए बहुत मैटर करती है। तो ये सारे पराठे हो गए तैयार, बच्चों ने खा लिया लेकिन मैंने एक्स्ट्रा उतार दिए थोड़े, दो मैं खाऊंगी, दो रख दूंगी, ये लोग चाय के साथ शाम को खा लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।